अमृतपाल को विशेश हेलिकॉप्टर से असम भेजा गया है और हेलिकॉप्टर में पंजाब पुलीस की विशेश टीम भी उसके साथ है जाहिर सी बात है यहां ये देखा जा रहा है कि किस तरीके से उसे अब असम ले जाना जरूरी था इसलिए विशेश विमान के जरिये कानून के शिकंजे में आते हुए हेलिकॉप्टर में पंजाब पुलीस की विशेश टीम अपने साथ उसे असम लेकर जा रही है हाला कि पुलीस टीम को मोबाइल इस्तिमाल ना करने की भी सलाह दी गई है और ये इसलिए भी मोहित बहुत जरूरी था क्योंकि बहुत से ऐसे समर्थक है और ये कहना भी क्या सही नहीं होगा कि डिब्रूगण में ही ऐसे बहुत से समर्थन पहले से मौजूद है और यहाँ पर भी सुरक्षा सुनिश्चित की जानी बहुत जरूरी है और इस पूरी मुव्मेंट में ये निर्देश देना की बेटर रहेगा अगर पुलीस आफिसर्स भी अपने मोबाइल्स का इस्तेमाल ना करें देखें किसी भी तरह से पंजाब पुलीस का प्रयास ही है कि अमरितपाल को इस तरह से पेश ना किया जाए कि कल को जो लोग हैं जो युवा हैं उसको आदर्श मानना शुरू करतें और यही अमरितपाल का प्रयास भी है आप देखें पूरी जो सोची समझी प्लानिंग के तहर जब आई-स-ई के इशारे पर वो दुबाई से अपना काम का छोड़ कर जोर्चिया में अपनी केंडरावाले की तरह खुद को पेश करता है तो इसी अजंडे को लेकर वो लगातार आगे बढ़ रहा था तो अब गिरफतारी के दौरान भी उसने यही कुछ करने का प्रयास किया वो चाहता है कि गिरफतारी से पहले कुछ अपनी चाप वो छोड़े जिससे वो युवा बटिंडा जो एर बेस है जहां पर एयर फॉर्स स्टेशन है वहां से ऊसको एर लिफ्ट किया जा रहा है तो रिस्टिक्टिड एडिया है वहां पर पंजाब पुलिस की जो टीम साथ में मौझूद है जो की डिब्रुगड जा रही है उनको कह गया है कि आप मॉबाइल फो का बन कर वहां से लीक ना हो पाई इसके लिए भी वहां पर कड़े निर्देश दिये गए है